नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है old coin की एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं पचास रुपए के कुछ इस प्रकार के नोट। जी हाँ दोस्तों, पचास रुपए के संसद भवन वाले इस प्रकार के पचास रुपए के नोट अगर आपके पास में है, यानी कि दोस्तों इनमें से एक आध भी नोट अगर आपके पास में है तो दोस्तों एक नोट के बदले आप आसानी के साथ तीन से चार लाख रुपए प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों आज हम नोट और सिक्के बेचने का जो तरीका बताने वाले हैं वो तरीका इतना सरल और इतना खास है कि जिससे कोई भी आम व्यक्ति अपने नोट और सिक्के आसानी के साथ बेच सकता है। तो अगर आपके पास पचास रुपए के इस प्रकार के फैंसी सीरियल नंबर वाले या फिर सुपर फैंसी सीरियल नंबर वाले नोट है तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज है। इन नोटों की जो कीमत है वो हाल फिलहाल में बढ़ चुकी है और आपको मिलने वाली है बहुत ही अधिक कीमत। तो कैसे बेचना है, कहां पर बेचना है और आपको इनके बदले में वैल्यू कितनी मिलने वाली है और कैसे मिलने वाली है, इन सभी बातों की जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक कंटिन्यू देखते रहिए और उसके बाद में जो आपके पास में इस प्रकार के पचास रुपए वाले नोट पड़े हैं वो बेचें। और साथ ही साथ दोस्तों हम बात करने वाले हैं सौ रुपए वाले कुछ नोट जो कि है सुपर फैंसी सीरियल नंबर वाले नोट और उनके बदले में भी वैल्यू आपको मिलेगी बहुत ही अधिक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं इन नोटों और सिक्कों के बारे में खास जानकारी, उनकी वैल्यू और आप उन्हें कैसे सेल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी इस चैनल को कर ले रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब, पास ही में बने बेल के आइकॉन को ऑल पे जरूर सेलेक्ट करें। साथ ही साथ हमारी इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों यहाँ पर आप पचास रुपए के अलग अलग नोट देख रहे हैं, इनमें आप यहाँ पर सीरियल नंबर की तरफ ध्यान देंगे तो ये एक फैंसी सीरियल नंबर है। जी हाँ दोस्तों, आप स्टार्टिंग में देखेंगे तो सभी नोटों के यहाँ पर ट्रिपल जीरो लगाए हुए हैं और उनके बाद में जो नंबर भी है वो भी है दोस्तों बहुत ही ज्यादा फैंसी। इसके अलावा और नोट भी है जो कि आप देख लीजिए। इसके अलावा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ट्रिपल जीरो, उसके बाद में है दोस्तों सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, छह सौ, सात सौ और नौ सौ। यानी कि दोस्तों सौ से लगाकर नौ सौ के बीच में इस प्रकार के आपके जो सुपर फैंसी सीरियल नंबर वाले नोट हैं वो भी बहुत ही ज्यादा कीमती है। और इसके बाद आते हैं मोस्ट एक्सपेंसिव सीरियल नंबर वाले नोट। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप स्टार्टिंग में देखेंगे हर नोट के अंदर ट्रिपल जीरो स्टार्टिंग में लगा हुआ दिखाई देगा और उसके बाद जो तीन अंक होते हैं एंड के वो सेम है। इनमें आप यहाँ पर देख सकते हैं एंड के तीन अंक one one one, two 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 और लास्ट तक आप देख सकते हैं नाइन नाइन नाइन। यानी कि दोस्तों एक से लगाकर नौ तक ये आपके नोट हैं और इनके अंदर लास्ट के जो सीरियल नंबर है वो सेम है। तो अगर आपके पास में इस प्रकार के लास्ट के सीरियल नंबर सेम वाले नोट हैं तो वो भी बहुत ही ज्यादा कीमती है और वो भी वैल्यू आपको बहुत ही अधिक दिलवा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई पचास रुपए वाले कुछ मोस्ट एक्सपेंसिव सीरियल नंबर वाले नोटों की जिनकी वैल्यू है बहुत अधिक। अब बात कर लेते हैं सौ रुपए के कुछ मोस्ट एक्सपेंसिव सीरियल नंबर वाले नोटों की।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सौ रुपए वाले कुछ फैंसी सीरियल नंबर वाले नोट, जिनमें की स्टार्टिंग में ज़ीरो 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 है, लेकिन इनमें आप एंड में देख सकते हैं यहाँ पर है इलेवन ट्वेल्व, यानी कि स्टार्टिंग के दो अंक इनमें सेम दर्शाए गए हैं। तो अगर आपके पास में स्टार्टिंग के सारे अंक ज़ीरो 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 होंगे और एंड के जो दो अंक है वो दोस्तों सेम होंगे, तो ये दोस्तों जो आपकी नोट है ये दोस्तों मोस्ट एक्सपेंसिव सीरियल नंबर वाले नोट हैं और ये बहुत ही ज्यादा रेयर नोट है। दोस्तों आसानी के साथ इस प्रकार के जो नोट हैं वो ढूँढने पर नहीं मिलते, लेकिन ये नोट है जो कुछ खास कलेक्टर के पास या फिर किसी नोटों की बंडल में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इस प्रकार के नोट अगर आपके पास में है, चाहे वो सौ रुपए वाले हो गए या फिर पचास रुपए वाले हो गए, आप उन्हें सेल करना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, तो दोस्तों बने रहे आज की इस वीडियो में। मैं आपको पूरा कंप्लीट तरीका बताने वाला हूं कि आप इन्हें किस प्रकार सेल कर सकते हैं, किस प्रकार बेच सकते हैं। दोस्तों इन्हें बेचने के लिए आपको पहला काम करना होगा, हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर आपके पास में जो भी नोट है उनकी जानकारी डालें। और उनकी जानकारी डालने से दोस्तों होगा ये कि जैसे ही हमें पता चलेगा कि आपके पास में इस प्रकार के फैंसी सीरियल नंबर वाले नोट है, तो दोस्तों हम आपका जो कांटेक्ट है वो दोस्तों old coin buyer से करवा देंगे। और अब दूसरा तरीका आता है ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन। जी हाँ दोस्तों, पुराने नोट और सिक्कों को सेल करने का जो सबसे आसान तरीका होता है, सबसे सेफ तरीका होता है, वो है दोस्तों ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन, जिनके अंदर आपसे किसी भी प्रकार की कोई भी registration fees नहीं ली जाएगी। दोस्तों जो भी बायर registration fees माँगता है वो फ्रॉड बायर है, वो आपको लूटना चाहता है। दोस्तों आप कभी भी पुराने नोट और सिक्के बेचने के चक्कर में किसी को भी रजिस्ट्रेशन के नाम से एक भी रुपया या पैसा नहीं दे। और साथ ही साथ दोस्तों अपने बैंक से संबंधित कोई भी डिटेल, आधार कार्ड ओटीपी हो गया, बैंक ओटीपी हो गया, बैंक का पासबुक हो गया या फिर पैन कार्ड से संबंधित कोई भी जानकारी हो गई, वो आप किसी को न दे, वरना दोस्तों आपके बैंक अकाउंट से पैसे लूटे जा सकते हैं या फिर अन्य किसी प्रकार का आपके साथ में फ्रॉड किया जा सकता है। तो ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन की बात करें तो दोस्तों जुलाई के अंदर एक ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन लगा था जो कि था बेंगलुरु के अंदर, और जिनकी डेट थी 8 से लगाकर 10 जुलाई तक, जो कि हाल फिलहाल में समाप्त हो चुका है। लेकिन दोस्तों इसी प्रकार के ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन बहुत सारे लगने वाले हैं, जिसमें पहला एग्जीबिशन होने वाला है मुंबई का एग्जीबिशन, दूसरा है अहमदाबाद गुजरात का एग्जीबिशन और तीसरा है दोस्तों दिल्ली का एग्जीबिशन। तो दोस्तों ये तीनों एग्जीबिशन कहां पर लगने वाले हैं, कैसे लगने वाले हैं, इनकी भी जानकारी मैं आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आगे दे दूंगा। लेकिन दोस्तों अब आप इन नोटों को बेचना चाहते हैं जो कि पचास रुपए वाले और सौ रुपए वाले इस प्रकार के मोस्ट एक्सपेंसिव सीरियल नंबर वाले जो नोट हैं, इन्हें आप अगर सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के अंदर आगे एक प्रोसेस बता रहा हूं। उस प्रोसेस के अंदर आप अपने नए नंबर ऐड कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूं ये दोस्तों एक ऑफिशियल लिंक है जिसके माध्यम से आप दोस्तों अपने नोट और सिक्के बेच सकते हैं।
ये दोस्तों एक ऐप का लिंक है जिनके अंदर ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन और old coin buyer का जो लिंक है वो एक्टिवेट रहता है। अगर आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो दोस्तों उसके माध्यम से जो आपके नंबर है वो ओल्ड कॉइन्स एग्जीबिशन के पास पहुंच जाएंगे, old coin buyer के पास पहुंच जाएंगे और वो आपसे हाथों हाथ संपर्क करके आपके पास में जो भी इस प्रकार के नोट और सिक्के पड़े हैं ना वो दोस्तों सेल करवा देंगे, खरीद लेंगे और आपकी पेमेंट जो है वो आपको हाथों हाथ हैंड कैश मिल जाएगी। तो दोस्तों आप प्रोसेस को फॉलो करें, उसके अंदर अपने नए नंबर ऐड करें और अपने नोट और सिक्के बेचें बड़ी ही आसानी के साथ।
दोस्तों आपके पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए और मेरे व्हाट्सएप नंबर लेने के लिए, मुझसे कांटेक्ट करने के लिए, ये जो आप दोस्तों वीडियो देख रहे हो, वीडियो का टाइटल है, टाइटल के पास में एक तीर का निशान दिख रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों एक डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, सिंपली आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको इस प्रकार से ब्राउजर ओपन बोलेगा, तो यहाँ पर क्रोम पे आपको क्लिक कर देना है। क्रोम पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको इस प्रकार से आपके फोन में ये ब्राउजर ओपन हो जाएगा। ध्यान से देखना, अब आपके नंबर कहाँ पर देना है। जैसे ही वहां पर नंबर दोगे तो मेरे पास में नंबर आ जाएंगे, मैं आपको हाथों हाथ व्हाट्सएप पर हाई लिखकर भेजूंगा और आपके नोट और सिक्के बिकवा दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है ऐप डाउनलोड करो, तो दोस्तों सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से ब्राउजर ओपन हो जाएगा। नीचे यहाँ पर दिया हुआ है तो इसको सिंपली यहाँ पर काट देना है। उसके बाद में दोस्तों नीचे आएगा डाउनलोड हो रहा है, तो डाउनलोड हो नहीं रहा है, उस पर आपको क्लिक करेंगे तभी ये डाउनलोड होगा। तो दोस्तों ऊपर देख सकते हैं इस प्रकार से बोल रहा है कि इस प्रकार से आएगा। तो यहाँ पर जब यहाँ पर दोस्तों इसको काट देंगे, एक्स पे क्लिक करेंगे तो ये इस प्रकार से आएगा, इस बात का ध्यान रखना। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, तो मैं डाउनलोड पे कर देता हूँ और ये सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के अंदर डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद में आपको सिंपली वहां पर नंबर देने होंगे जहां पर मैं बताऊंगा। तो दोस्तों आपके फोन में ये फाइल पूरी डाउनलोड हो जाए तो इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। वैसे आपके फोन में ऑटोमेटिक ऐसे आ जाएगा, तो इस पर क्लिक करने के बाद में इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं ध्यान रखना, इंस्टॉल पे क्लिक कर देता हूँ। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर कुछ फाइल टाइम लेगी, थोड़ा पाँच दस सेकंड का टाइम लेगी, उसके बाद में ओपन हो जाएगा। फिर वहां पर नंबर देना है। अब ध्यानपूर्वक देखना नंबर कहाँ पर देना है। बहुत सारे लोग मिस्टेक कर देते हैं, गलती कर देते हैं, तभी आपके नोट और सिक्के नहीं बिकते हैं। तो दोस्तों नंबर कहाँ पर देना है ये मैं आपको बता। फिर दोस्तों इस फाइल को ओपन कर देता है, मैं कर देता हूं ओपन। जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपके फोन में इस प्रकार से ये पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा यहाँ पे समय लेगा, उसके बाद में ये ओपन हो जाएगा। अभी थोड़ा टाइम ले रहा है, दो तीन सेकेंड ही लेगा, उसके बाद में ये ओपन हो जाएगा। फिर वहां पर नंबर देना है। फिर दोस्तों आपके पास में ये ब्राउजर ओपन होगा तो अलग-अलग लैंग्वेज में बोलेगा किस पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो भोजपुरी, मराठी, आपको कौन सी भाषा में, मतलब आपको कौन सी लैंग्वेज पसंद है। तो दोस्तों मैं हिंदी पे क्लिक कर लेता हूँ और फिर नीचे देख सकते हैं हिंदी में जारी रखे, इस पे आपको क्लिक करना है। तो हिंदी में जारी रखे, जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, अब दोस्तों यहाँ पर आपको नंबर डाल देने हैं। मैं आपको यहाँ पर नंबर डाल देता हूँ, कोड भेजे, इस पर क्लिक करना है। आपके फोन में ऑटोमेटिक ये कोड आ जाएगा और आपको अलाउ कर देना है। इतना काम करके छोड़ देना है, यहाँ पर नंबर देके छोड़ देना है। आपके नंबर हमारे पास में आ जाएंगे और हम आपको व्हाट्सएप पर हाथों हाथ हाई लिखकर भेजेंगे और आपके नोट और सिक्के हाथों हाथ बिकवा देंगे। तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, इसे ओपन करो और डाउनलोड करो। आपके यहाँ पर नंबर दो, जैसे मैंने बताया ऐसे ऐसे आपको करना।